नमस्कार दोस्तों, बिहार सामान्य ज्ञान के सीरीज के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। हम लोग बिहार का स्टैटिक जीके देख रहे हैं और पिछली वीडियो में हमने बात करी थी बिहार के मेजर जो आपके पर्यटन धार्मिक स्थल हैं, जो टूरिस्ट आपके रिलीजियस टूरिस्ट प्लेसेस हैं, उसके बारे में बात करी। तो अगर आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए। इसमें जो आपका बिहार का स्टैटिक जीके है, ये बहुत हद तक फैक्चुअल इसमें क्वेश्चंस आते हैं। इसको वीडियोस को रोज देखते रहिए, रिवाइज भी करते रहिए, तो आपका आसानी से सब कुछ, सारे फैक्ट जो हैं आपके मेमोरी में बस जाएंगे। और इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करेंगे बिहार के भूगोल, ज्योग्राफी ऑफ बिहार के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आप सेवेंटी एट bpsc की तैयारी कर रहे हैं और आपको प्री का एग्जाम का सारा स्टडी मटेरियल घर बैठे चाहिए तो आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे बिहार के भूगोल, ज्योग्राफी ऑफ बिहार के बारे में। बिहार के बारे में बिहार का भूगोल हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं। उच्चावच की दृष्टि से बिहार को तीन भागों में बांटा जा सकता है। देखिए, अगर एल्टीट्यूड की बात करें, ये उच्चावच होता है एल्टीट्यूड रिलीफ, मतलब हाइट की बात हो रही है। इसके हिसाब से बिहार तीन हिस्सों में बंटता है। ठीक है, कितने हिस्सों में? तीन हिस्सों में। कौन कौन सा? पहले तो आपका है हिमालय का पर्वतपदीय क्षेत्र, जो हिमालय का क्षेत्र है ये उत्तर में है। फिर गंगा का मैदानी भाग जो प्लेन एरिया है जहाँ पे खेती होगी, मतलब पहला तो एक आपका हो गया हिमालय हो गया, तीन हिस्सों में बटा। दूसरा हो गया आपका गंगा का प्लेन एरिया, मैदानी क्षेत्र, और फिर दक्षिण साउथ का आपका पठारी भाग, ठीक है, जो आपका प्लेट्यू रीजियन होता है, प्लेट्यू, तो वो पठार बोला जाता है। तो तीन हिस्सों में बट गया उच्चावच के हिसाब से, मतलब रिलीफ के हिसाब से। उत्तर में आपको कौन सा आ गया? हिमालय का क्षेत्र आ गया, और फिर आपका गंगा का मैदानी भाग आ गया एकदम मिडिल में, फिर दक्षिण साउथ में आपका आ गया पठार। अब देखिए माउंटेन और प्लेट्यू में क्या अंतर होता है, एक बार ये समझ लीजिए। देखिए माउंटेन आपका ऐसा बनेगा, हाइट होगी और वो कोनिकल पीक होगी, और पठार कैसा होता है? पठार आपका जो प्लेट्यू होता है वो ऐसा जाता है। तो ये मेन अंतर होता है माउंटेन और प्लेट्यू के बीच में। आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, भौतिक बनावट और संरचना की दृष्टि से बिहार को तीन भागों में, मतलब देखिए ये तो भी हमने अल्टी हाइट की बात करी, एल्टीट्यूड की, उच्चावच की। अब अगर ज्योग्राफिकल रीजन की बात करें भौतिक बनावट के हिसाब से, फिजिकल स्ट्रक्चर, तो भी वो तीन भागों में बटा है। पहला क्या है? उत्तर का शिवालिक का पर्वतीय भाग एवं तराई क्षेत्र। ठीक, उत्तर में आपका कौन सा आ गया? शिवालिक रीजन आ गया, वही जो हिमालय के जो पहाड़ हैं उसमें जो सदर्न मोस्ट आपका दक्षिण वाली हिमालय की जो दक्षिण आपकी माउंटेन रेंज होती है उसको शिवालिक बोला जाता है। तो आपका नॉर्थ में बिहार के, लेकिन वो बिहार के उत्तर में पड़ेगा। बिहार के उत्तर में कौन सा? शिवालिक का पर्वतीय भाग और तराई क्षेत्र भी आ गया। ठीक, फिर बिहार का विशाल मैदान, मैदानी क्षेत्र जहाँ पे खेती होगी, और फिर दक्षिण का सीमांत पठारी प्रदेश, तीन भागों में बांटा जा सकता है। जैसे आपका उच्चावच की दृष्टि से तीन भागों में था, वैसे ही भौतिक बनावट के हिसाब से भी तीन भागों में। कौन कौन सा? शिवालिक और तराई, ये एक ही हो गया। फिर बिहार का विशाल मैदान, फिर दक्षिण में आपका पठारी क्षेत्र, ठीक। तो ये है आपका तीन हिस्सों में बांटा गया। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, ज़रा इसको इरेज कर दें, थोड़ा आप लोग को लगेगा कि बहुत ज़्यादा है। फिर बिहार का विशाल मैदान जो है वो कितने वर्ग किलोमीटर, वो है नब्बे हज़ार छः सौ पचास वर्ग किलोमीटर में विस्तृत, मतलब इतने में फैला हुआ है। तो है क्या ना, जो आप लोग भी देखते होंगे बिहार में जो लोग रह रहे हैं, ज़्यादातर आपको मैदानी क्षेत्र प्लेन एरिया ही दिखता होगा, मतलब पहाड़ पहाड़ और जो पठार वाला क्षेत्र है वो बहुत कम हिस्से में है। बांटा गया तीन भागों में, लेकिन ज़्यादातर कौन सा फैला हुआ है, मैदानी क्षेत्र फैला हुआ है। और कितना है, नब्बे हज़ार छः सौ पचास वर्ग किलोमीटर, मतलब नब्बे हज़ार छः सौ पचास स्क्वायर किलोमीटर एरिया है ये, ठीक। और जो बिहार के कुल क्षेत्रफल का लगभग छियानवे प्रतिशत है। अभी खुद समझिए, छियानवे प्रतिशत है बिहार के क्षेत्रफल, मतलब बहुत ज़्यादा, सिर्फ चार प्रतिशत में आपके जो पर्वतीय क्षेत्र हैं और जो पठार क्षेत्र हैं वो आएंगे। फिर आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है। बिहार राज्य को मुख्यतः दो भू आकृतिक प्रदेश, ठीक है, बिहार राज्य को मुख्यतः दो भू आकृतिक प्रदेशों, गंगा का उत्तरी मैदान, गंगा का दक्षिणी मैदान, दो भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। देखिए इसमें क्या बात हो रही है, जो आपका जियोमॉर्फिक रीजन होता है, भू आकृतिक जो रीजन होता है, उस हिसाब से बिहार को दो मैदानी क्षेत्र में बांटा गया है। पहला कौन सा हो गया, गंगा का उत्तरी मैदान, गंगा का दक्षिणी मैदान, ठीक। क्योंकि है क्या, जैसे मान लीजिए ये बिहार है आपका, तो गंगा जो है वो ऐसे ही फ्लो हो रही है पश्चिम से पूर्व की ओर, तो आपका ये उत्तरी मैदानी क्षेत्र बन गया और ये दक्षिण मैदान क्षेत्र, ये चीज़ है। फिर आगे देखते हैं, उत्तरी गंगा मैदान में पश्चिम से पूर्व की ओर गंगा नदी प्रवाहित होती है, ठीक। अब फिर से समझिए, बिहार में जो गंगा नदी है, एक आपका उत्तरी गंगा मैदान हो गया, अभी इसमें बताया दो भागों में बांटा है, ठीक, और दक्षिणी गंगा मैदान। तो गंगा नदी कहाँ से फ्लो होती है, वो होती है उत्तरी गंगा मैदान में, ठीक है। और कहाँ से कहाँ, पश्चिम से पूर्व, मतलब वेस्ट से ईस्ट की तरफ, ये ध्यान रखिएगा, मतलब ऐसे पश्चिम से पूर्व की ओर जा रहे। डायरेक्शन तो आप लोग को पता ही होंगे, अगर डायरेक्शन की बात करें तो ये नॉर्थ उत्तर, फिर ये वेस्ट पश्चिम, ईस्ट पूर्व और ये साउथ आपका दक्षिण, ये है आपके डायरेक्शन। फिर गंगा नदी के दक्षिणी तट से झारखंड के छोटा नागपुर पठार तक फैला बिहार का भाग भी समतल है। तो देखिए इसमें क्या बोला जा रहा है, जो दक्षिणी तट है आपका, दक्षिण तट की अगर हम बात करें, जैसे मान लीजिए ये ये किसके साथ में जाके मिलता है, ये बिहार के जो छोटा नागपुर पठार है, छोटा नागपुर प्लेट्यू नागपुर में नहीं है, लेकिन छोटा नागपुर नाम रखा गया है, लेकिन वो है कहाँ पे वो पठार, वो बिहार में ही है। जो दक्षिणी क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र, वो आपका आ, ये बिहार के जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है, सॉरी झारखंड के जो छोटा नागपुर पठार है उसके साथ मिलता है, और वो भी क्या उनसे मैदानी क्षेत्र। तो अगर दक्षिण की बात करें, फिर गंगा का दक्षिणी मैदान की प्रमुख नदियाँ, देखिए ऊपर तो आपका उत्तरी गंगा मैदान जो है उसमें तो गंगा नदी आ रही है पश्चिम से पूर्व, लेकिन दक्षिणी मैदान की जो नदियाँ हैं वो कौन कौन सी मेन है आपकी? सोन, फिर कर्मनाशा, फिर फल्गु, फिर पुनपुन और उनकी सहायक नदियाँ। चार नदियां हैं दक्षिणी मैदान में, वो ध्यान रखिएगा कौन कौन सी, सोन, कर्मनाशा, फल्गु और पुनपुन। फिर से एक बार याद कर लीजिए, सोन, कर्मनाशा, फल्गु और पुनपुन, उनकी सहायक नदियाँ। अब सहायक नदियाँ क्या होती है, जैसे मान लीजिए कि ये नदी आ रही है मेन, इसमें अगर कोई नदी आके ऐसे गिर रही है तो वो हो गई, ये हो गई इसकी सहायक नदी, मतलब ये मेन रिवर हो गई और ये हो गई इसकी ट्रिब्यूटरी। इंग्लिश में ट्रिब्यूटरी बोला जाता है, मतलब हिंदी में सहायक नदी। एक और नदी आके ऐसे आके गिर रही है, ये भी सहायक नदी। मान लीजिए ये जो नदी जा रही इसमें कोई आके नदी गिर रही है तो वो इसकी सहायक नदी। तो चार नदियां कौन कौन सी हैं? <clears throat> सोन, कर्मनाशा, फल्गु और पुनपुन। फिर छोटा नागपुर के पठार से गंगा नदी की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों के द्वारा लाई गई जलोढ़ मिट्टियों से गंगा के दक्षिणी मैदान का निर्माण हुआ है। अब देखिए है क्या, छोटा नागपुर पठार से भी नदियां निकल रही हैं जो गंगा नदी की तरफ जा रही हैं। अब वो होता क्या है, जब नदी आती है ऊंचे क्षेत्र से आ रही है तो वो अपने साथ में मिट्टी लेके आती है। मिट्टी इंग्लिश में सॉइल बोला जाता है। तो जो जलोढ़ मिट्टी है, जो एलुवियल सॉइल है, इसको इंग्लिश में एलुवियल सॉइल बोला जाएगा, जलोढ़ मिट्टी वो लेके आ रही है। और जब नदी जो है मैदानी क्षेत्र में बहती है तो वो मिट्टी को क्या करती रहती है, डिपॉजिट जमा करती रहती है। और उसी मिट्टी से कौन सा बना, जो दक्षिणी मैदान है वो उसी मिट्टी से बना। तो ये ध्यान, ठीक है। तो जो छोटा नागपुर पठार से नदी निकल रही है वो जो अपने साथ में मिट्टी लेके आई है वही जमा हुई आपके दक्षिणी मैदान में और उसी से दक्षिणी मैदान का निर्माण हुआ है। ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ इतना ही देखते हैं बिहार का भूगोल, धीमे धीमे आगे बढ़ते रहेंगे। अभी हम लोग के पास प्री में काफ़ी समय है। ये जो फैक्ट है एक बार इनको याद कर लीजिएगा, वीडियो अगर हो सके तो एक बार फिर से रिपीट करके देख लीजिए, मतलब एक बार तो आप देखेंगे, टू एक्स पे मत देखिएगा। आजकल बच्चे क्या कर रहे हैं, एस्पिरेंट जो स्पीड बढ़ा लेते हैं, टू एक्स पे ना देखिएगा, आप नॉर्मल स्पीड पे और फिर से एक बार देख लीजिएगा तो काफ़ी अच्छे से आपको ये याद हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, जो जलवायु है उससे संबंधित जो फैक्ट हैं वो देखेंगे, ठीक है, जलवायु क्लाइमेट से। तो यहीं पे वीडियो भी ख़त्म करते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, बताइए इस इनिशिएटिव के बारे में। नमस्कार।